थोड़ा भी अगर हम जगे हुए लोग होते तो कोई अगर पॉलिटिशियन मटन बनाते हुए, मटन खाते हुए अपनी फ़ोटो डाल रहा है, उसकी पार्टी का दिवाला पिट गया होता। एक एक उम्मीदवार की ज़मानत जब्त हो गई होती सिर्फ इस एक तस्वीर पर कि तुम्हारा राष्ट्रीय अध्यक्ष तो मटन चबा रहा है। बात इसमें नैतिकता धार्मिकता की नहीं है, बात पृथ्वी के भविष्य की है। इस साल जितनी लंबी हीट वेव है इतनी पहले कभी नहीं देखी गई। ये सब क्या हो रहा है? ये क्लाइमेट क्राइसिस है। क्लाइमेट क्राइसिस कहाँ से आ रही है? दूसरा सबसे बड़ा कारण मांसाहार है। अगर आप मुस्लिम को ये दिखा के रिझा रहे हो कि मैं तो मटन खाता हूँ, तो आप मुस्लिम के साथ भी बड़ी नाइंसाफ़ी कर रहे हो। कोई धर्म, मत, संप्रदाय, रिलीजन, मज़हब ऐसा नहीं बोलता कि मांस खाए बिना तुम अच्छे आदमी नहीं हो सकते। आसमान आग उगलेगा, पृथ्वी सिरे से बंजर हो जानी है, शहर ही नहीं देश के देश डूब जाने हैं। ये है आने वाली पीढ़ी का भविष्य। लोगों को लगता है क्लाइमेट चेंज ऐसा है कि थोड़ी गर्मी बढ़ जाएगी, थोड़ी गर्मी बढ़ जाएगी, थोड़ी गर्मी नहीं बढ़ जाएगी, मास एक्सटिंक्शन।
नमस्ते सर। अभी कुछ दिनों पहले भारत में चुनाव चल रहे थे और चुनाव के दौरान प्रचार के समय मैं देख रहा था कि हमारे बहुत सारे राजनेता, जिसमें पार्टीज़ के हेड और रीजनल पार्टीज़ के हेड भी मौजूद थे, वो बार बार जानबूझकर कैमरे पे कभी मटन खाते हुए, कभी चिकन खाते हुए, कभी मछली खाते हुए दिखते थे और कभी पकाते हुए भी दिखते थे। और मैं समझ नहीं पा रहा था कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो ऐसा क्या, कैसे हो जाता है कि भारत में ये सब चीज़ें चल जाती हैं?
मैं समझ रहा हूँ तुम नेशनल पार्टीज़ के हेड भी हैं और रीजनल पार्टी वाले लोग भी हैं। देखी थी मैंने भी वो सब तस्वीरें। सीधी सी बात है, जो लोग वो फ़ोटो डाल रहे हैं और जिसके लिए वो फ़ोटो डाल रहे हैं, दोनों ही पक्षों को पता ही नहीं है कि आज के समय में मांसाहार लगभग अपराध जैसा है। ये जानकारी, ये कॉन्शियसनेस न तो पॉलिटिकल स्पेस को है, न पब्लिक स्पेस में है। न ये नेता लोग कुछ जानते हैं और पब्लिक तो कुछ जानती ही नहीं। तो ये लोग फिर इस तरीके की चीज़ें कर ले जाते हैं कि देखो हम कितने कूल हैं, हम मटन पका रहे हैं, हम चिकन खा रहे हैं, हम मछली खा रहे हैं, ये सब चल जाता है। अगर यही हम थोड़ा जागरूक समाज होते या ये राजनेता ही थोड़े जागरूक होते और बेहतर पढ़े लिखे होते तो इस तरह की चीज़ें नहीं चल सकती थी। अभी अभी भी भारत में लोगों को लगता है कि मैं क्या खा रहा हूँ, ये तो मेरा निजी मसला है ना, भाई मैं कुछ भी खाऊं, आप खाने के आधार पर क्यों मुझसे बात करना चाहते हो? आप खाने के आधार पर क्या भेदभाव करे हुए? लोगों को अभी भी यही है कि सब एक ही जैसी चीज़ तो है।
शाक सब्ज़ी खा ली या मांस मटन खा लिया, सब एक ही बात है। उनको अभी पता ही नहीं है कि अगर अभी आप गूगल करो, करके देखो कि दुनिया के सामने इस वक्त बड़ी से बड़ी समस्या क्या है, कैटेस्ट्रॉफिक चैलेंज क्या है। ये गूगल भी कर सकते हो या अपने एआई वगैरह से पूछ लो। किस एआई से पूछोगे?
चैट जीपीटी,
चैट जीपीटी से, और एक आध से पूछ लो, और कौन से हैं, परप्लेक्सिटी से पूछ लो।
परप्लेक्सिटी।
सब लोग अभी ये प्रयोग करके देख लो, इनसे पूछ लो कि इस समय पृथ्वी के सामने सबसे बड़ी क्राइसिस कौन सी है। गूगल से भी पूछ लो और जितने तरीके के तुम्हारे पास एआई रिसोर्सेज हैं उनसे भी पूछ लो। वो सब के सब सिर्फ एक बात बोलेंगे, क्लाइमेट क्राइसिस, क्लाइमेट क्राइसिस। लेकिन भारत में ये बात ना पॉलिटिशियंस को समझ में आ रही है और पब्लिक को तो समझनी ही नहीं है। भारत में क्लाइमेट कैटेस्ट्रॉफी को लेकर के इतनी पुअर अवेयरनेस है कि हम कुछ नहीं जानते। और जबकि क्लाइमेट क्राइसिस का सबसे बड़ा असर जिन देशों पे पड़ेगा, सबसे बड़ा सबसे बुरा, उनमें भारत है। हम बर्बाद होने वाले हैं, लेकिन हमें ये बात समझ में नहीं आ रही है। और हमें ये नहीं समझ में आ रहा कि क्लाइमेट चेंज जिन ग्रीन हाउस गैसेस से होता है उनके एमिशन का दूसरा सबसे बड़ा कारण फूड चॉइसेस हैं। पहला जो सबसे बड़ा कारण है वो तो एनर्जी है, फॉसिल फ्यूल, हम्म, और उसके ठीक बाद जो आता है वो है फूड। फूड जिसमें खासकर तुम्हारा मांसाहार और डेयरी। ये लोगों को पता ही नहीं है। लोगों को नहीं पता कि पृथ्वी को इस वक्त जो चीज़ बर्बाद कर रही है उसका नाम है मांसाहार। क्लाइमेट चेंज की बात आती है तो लोग इतना तो फिर भी बोल लेते हैं, जो थोड़े पढ़े लिखे लोग हैं, कि हाँ हाँ गाड़ी में ईंधन जलता है तो उससे क्लाइमेट चेंज होता है, इतना तो फिर भी थोड़ा, लेकिन ये बहुत कम लोगों को पता है कि जो सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न है वो है कि आप अपनी प्लेट पे क्या रखा हुआ है। आप जो खा रहे हो उसी से ही पृथ्वी बर्बाद हो रही है, और इतनी बर्बाद हो रही है कि हमारे पास शायद अब 10-20 साल भी नहीं बचे हैं एक सामान्य जीवन जीने के। आप अगर यूएन से पूछोगे या बड़े साइंटिस्ट से पूछोगे तो वो कहते हैं कि शायद अब आखिरी दो साल हैं जिसमें आप कुछ कर भी सकते हो इस क्राइसिस को मिटिगेट करने के लिए। उसको अब आप रिवर्स नहीं कर सकते, पर जहाँ है वहाँ भी रोकने के लिए बस दो ही साल बचे हैं। और कुछ कहते हैं कि वो दो साल भी अब नहीं बचे हैं, आपने ऑलरेडी जो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न है वो क्रॉस कर दिया है।
और अब आप जो है कैटास्ट्रॉफिक फीडबैक साइकिल के लूप में प्रवेश कर चुके हो, जिसमें अब कोई रिवर्सिबिलिटी नहीं है। जहाँ पर अब तापमान सिर्फ इसलिए बढ़ेगा क्योंकि तापमान बढ़ा हुआ है, और बढ़ेगा क्योंकि बढ़ा हुआ है, और और बढ़ेगा तो फिर और बढ़ेगा, और और बढ़ेगा तो और बढ़ेगा। आप इस तरह के एक स्पाइरल में एंटर कर चुके हो। पर ये बात हमें पता भी नहीं है और हमारे पॉलिटिशियंस शायद जानते नहीं, जानते भी हैं तो हमें बताना नहीं चाहते क्योंकि बताने में उनका कोई हित नहीं है। लोग कहते हैं पेड़ लगाएंगे, पेड़ लगाएंगे। जब भी भारत में बात करो क्लाइमेट क्राइसिस की तो लोगों को दो बातें समझ में आती हैं। एक तो ये कि एसी मत चलाओ, दूसरा हम पेड़ लगा देंगे। तुम्हारे एक पेड़ लगाने से क्या होगा? तुम्हें कुछ पता भी है? तुम एक पेड़ लगाओगे वो दस बीस साल में बड़ा होगा। दुनिया में सबसे ज़्यादा जंगल के जंगल, पेड़ की बात कर रहे हो ना, जंगल के जंगल किस लिए काटे जाते हैं? वो काटे जाते हैं खेती के लिए। और दुनिया की पिछहत्तर अस्सी प्रतिशत जो खेती होती है वो मनुष्य के लिए अनाज उगाने को नहीं होती। वो गाय, भैंस और भेड़ और बकरी और मुर्गा, इनको दाना उगाने के लिए होती है। अब बहुत लोग ये सुन के सन्न रह जाएंगे, कहेंगे ऐसा थोड़ी हो सकता है, ऐसा थोड़ी हो सकता है। कि भारत में तो नहीं होता, कम से कम ऐसा भारत में भी बिल्कुल वही आंकड़ा है। दुनिया की तीन चौथाई से ज़्यादा खेती मांसाहारियों के लिए हो रही है। अब मांसाहारी कहते हैं हमने तो मांस खाया नहीं, तुमने मांस नहीं खाया। तीन चौथाई खेती मांसाहारी के लिए हो रही है। वो जो वहाँ उगता है वो किसको दिया जाता है? गाय, भैंस, बकरे को। अब बकरा हवा खा के तो नहीं बड़ा हो जाएगा ना। भैंस काटते हो 500 किलो का पशु, वो क्या खा के बड़ा हुआ है? उसको खेती करोगे तभी तो उसको खिलाओगे। लेकिन ये बात हमारे सामान्य ज्ञान में है नहीं। और वो जो खेती के लिए ज़मीन है उसकी आवश्यकता बढ़ती जा रही है क्योंकि लोगों को मांसाहार और करना है। जंगल के जंगल साफ होते जा रहे हैं। लोग कहते हैं देखो मैंने क्लाइमेट क्राइसिस के लिए किया, मैं अपने हर जन्मदिन पे ना दो पेड़ लगाता हूँ। तुम्हारे दो पेड़ लगाने से क्या हो जाएगा भाई? तुम किसको बेवकूफ़ बना रहे हो? मांसाहारियों ने इस पूरी पृथ्वी को कहीं का नहीं छोड़ा। उन मांसाहारियों में दुग्धाहारी और जोड़ दो, क्योंकि मांस और दूध इनमें चोली दामन का साथ है। ये बिल्कुल जुड़े हुए उद्योग हैं। ये हमें कुछ पता ही नहीं ना बातें। कितने ही तथ्य हैं और कितनी ही बार, दर्जनों बार तो मैं हर तरह के मंच पर उन तथ्यों को उद्घाटित कर चुका हूँ। कोई छुपे तथ्य नहीं है कि मैं ही लेके आ रहा हूँ क्लासिफाइड से। वो पब्लिक इन्फॉर्मेशन है, आप थोड़े भी जागरूक है तो आपको मिल जाएगी। दर्जनों बार तो हमने ही उसको आपके सामने रखा है। आप लोग भी जानते ही हो, आपके पास भी वो सारा डेटा है।
हमारे लेख छपे हुए हैं और वीडियोस की तो कतार लगी हुई है, कोई आर्टिकल पढ़ लो उसमें वो सब बातें कही हैं, पर नहीं पढ़ना है ना, हमारा मन पॉलिटिकल गॉसिप में ज़्यादा रहता है। कोई आपके सामने साइंटिफिक बात रखी जाए, कोई ऐसी बात रखी जाए जिससे आपका और आपके बच्चों का भविष्य निर्धारित होना है, तो वो बात आप नहीं पढ़ना चाहते हो। बात आगे बढ़ती है ना, जब जंगल कट रहे हैं, आपको पता है प्रतिदिन 300 से 1000 प्रजातियां, और कुछ उसमें अनुमानित आंकड़े कहते हैं कि शायद अब प्रतिदिन 10,000 प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं। पहले इस बात को थोड़ा सा भीतर उतरने दो, प्रतिदिन कितनी प्रजातियां? 10,000। 10,000 का आंकड़ा नहीं भी माना तो जिन्होंने आंकड़ा लिया है 300 से 1000 का, वो कहते हैं अगर 300 विलुप्त हो रही हैं तो उसमें से 150 विलुप्त हो रही हैं सिर्फ जंगलों के कटने से। और जंगल कट रहे हैं मांसाहारियों की वजह से। मांसाहारी सिर्फ उस जानवर को नहीं खा रहा है जो उसने कटवाया है, मांसाहारी ने उस जंगल के जितने जानवर थे सबको लील लिया। मांसाहारी ने पूरी की पूरी प्रजातियां खा डाली, वो बची ही नहीं है, वो कभी देखने को नहीं मिलेंगी। तुमने उनका हैबिटेट, उनका घर ले लिया, अब वो जिएंगे क्या? प्रतिदिन 137 प्रजातियां सदा के लिए इस पृथ्वी से विलुप्त हो रही हैं मांसाहार के कारण, प्रतिदिन। पृथ्वी पर सिर्फ 4% जानवर हैं जिनको अब आप जंगली बोल सकते हो। मांसाहारियों ने सब समाप्त कर दिए। जब जंगल समाप्त कर दिए तो जंगली जानवर कहाँ से बचेंगे भाई? जब जंगल नहीं तो जंगली जानवर बचेगा? तो पृथ्वी पे अभी कुल जितने जानवर हैं उसमें से बस 4% जंगली हैं। बताओ बाकी सब क्या हैं? बाकी सब वो जानवर हैं जो मांसाहारियों के लिए खिला पिला के बड़े करे गए हैं कि अब इनको काटा जाएगा। पृथ्वी के सिर्फ 4% जानवर जंगली हैं, 96% तो यही हैं सब, बकरी, मुर्गा, सुअर, गाय, भैंस, भेड़, मछली, जिसको इंसान ने कृत्रिम रूप से पैदा करा है और कृत्रिम रूप से खिला खिला के बड़ा करा है ताकि फिर इंसान उसको खा सके। हमने पूरा ग्रह खा लिया। अब बड़ी से बड़ी वजह है मांसाहार, और उस पर भी मांसाहारियों की दाद दूंगा, उनमें इतना दम रहता है कि बोल देते हैं मेरी मर्जी मैं कुछ भी खाऊं। थोड़ा भी अगर हम जगे हुए लोग होते तो कोई अगर पॉलिटिशियन मटन बनाते हुए, मटन खाते हुए अपनी फ़ोटो डाल रहा है, उसकी पार्टी का दिवाला पिट गया होता। एक एक उम्मीदवार की ज़मानत जब्त हो गई होती सिर्फ इस एक तस्वीर पर कि तुम्हारा राष्ट्रीय अध्यक्ष तो मटन चबा रहा है, तुम्हें वोट। बात इसमें नैतिकता धार्मिकता की नहीं है, बात पृथ्वी के भविष्य की है।
और भविष्य भी कोई सौ दो सौ साल बाद का नहीं, दस बीस साल का, दस बीस साल बाद का भी नहीं, आज का। पिछले साल के तीन सौ पैंसठ दिनों में लगभग साढ़े तीन सौ दिनों में भारत में ही कोई ना कोई एक्सट्रीम वेदर इवेंट हुआ है। इस साल जितनी लंबी हीट वेव है इतनी पहले कभी नहीं देखी गई। ये सब क्या हो रहा है? ये क्लाइमेट क्राइसिस है। क्लाइमेट क्राइसिस कहाँ से आ रही है? दूसरा सबसे बड़ा कारण मांसाहार है। तो ये बात भविष्य की भी नहीं है, बात आज की है। और मैं कितने आंकड़े दूँ, हर दिशा से आंकड़े। आप जीडीपी को क्या नुकसान हुआ आप वो निकाल सकते हो, गरीबों की कितनी दुर्गति हुई आप वहाँ से वो निकाल सकते हो, आप हर दिशा से आंकड़े ला सकते हो। इस पर तो इतना विस्तृत ये क्षेत्र है कि इसमें बहुत लिटरेचर उपलब्ध है, हम जितना पढ़ो उतना कम है। लेकिन एक एक लेख, एक एक शोध चिल्ला चिल्ला के यही कह रहा है, मांसाहार एकदम अभी शून्य कर दो अगर पृथ्वी बचानी है तो। धन्य है भारत की अभी यहाँ पर ये सब चल रहा है। अभी हम इसमें वो मुद्दे तो ला ही नहीं रहे हैं कि पशु हिंसा, पशु क्रूरता, एनिमल वेलफेयर, एनिमल राइट्स, वो सब तो अभी बहुत दूर की बातें हैं। एनिमल राइट्स तो ठीक है, इसमें तो ह्यूमन राइट्स का भी बहुत तगड़ा वायलेशन है। जब आप मांसाहार करते हो, आप इस पृथ्वी पर गरीबी बढ़ाते हो, आप खासकर उनके प्रति अत्याचार करते हो जो सबसे ज़्यादा गरीब हैं, क्योंकि क्लाइमेट क्राइसिस से सबसे ज़्यादा मरने कौन वाले हैं? जो गरीब हैं। यही है बात, बस कुछ नहीं। अंधेर नगरी चौपट राजा।
सर मैंने जब ये वीडियोस देखे नेताओं के तो मुझे तो यही लगा साफ साफ कि ये एक पर्टिकुलर वोट बैंक को प्रभावित करने के लिए बनाए गए हैं।
कौन सा वोट बैंक?
मुस्लिम वोट बैंक।
अरे भैया, वो मुस्लिम होंगे, इंसान है ना। भारत में मुस्लिम आज भी ज़्यादा गरीब है शेष आबादी से। और अभी अभी तुम्हारे प्रश्न से ठीक पहले मैंने बोला था कि जो जलवायु परिवर्तन है, क्लाइमेट चेंज, इसका सबसे बुरा बुरा प्रभाव पड़ना है गरीबों पर ही। गरीब कहीं का नहीं बचेगा। अगर आप मुस्लिम को ये दिखा के रिझा रहे हो कि मैं तो मटन खाता हूँ, तो आप मुस्लिम के साथ भी बड़ी नाइंसाफ़ी कर रहे हो, क्योंकि उस मटन बाजी का सबसे घातक दुष्परिणाम गरीब ही झेलने वाले हैं। गरीबों में मुसलमानों की तादाद बहुत है और वो लोग झेलने वाले हैं जो हाथ के काम करते हैं। हाथ के काम समझते हो? जो मैन्युफैक्चरिंग में है या इस तरह के कामों में है जिसमें उन्हें मैनुअल लेबर करना होता है, उनमें भी मुसलमान बहुत हैं।
तो मटन दिखा के किसी को खुश करा रहे हो क्या? और ये रिश्ता क्या है कि मुसलमान माने मटन? ये क्या रिश्ता है?
बन गया है, प्रचलित हो गया है कि मांसाहार और मुस्लिम, क्योंकि उन उनमें थोड़ा मुस्लिम वर्ग जो है उनमें मांसाहार की थोड़ी प्रवृत्ति ज़्यादा रहती है।
देखो, पहली बात तो ऐसा कोई रिश्ता होना नहीं चाहिए। दूसरी बात, अगर ऐसा कोई रिश्ता है तो मुस्लिम समुदाय के लिए ही बड़े खतरे की बात है, क्योंकि अगर आप मांसाहार को अपनी धार्मिक पहचान से जोड़ रहे हो तो आपका भविष्य बहुत चौपट है। और कोई कोई धर्म ऐसा नहीं होता जो मांस खाने को अनिवार्य बताए, कहे कि अगर तुमने मांस नहीं खाया तो तुम बुरे आदमी हो। ये कौन सी धार्मिकता है? ना कोई धर्म ऐसा बोलता है। कोई धर्म, मत, संप्रदाय, रिलीजन, मज़हब ऐसा नहीं बोलता कि मांस खाए बिना तुम अच्छे आदमी नहीं हो सकते। कुछ बातें हैं, मैं समझ रहा हूँ वो रिश्ता कहाँ से बनता है। उदाहरण के लिए बकरीद आती है, अब बकरीद में बकरे कटेंगे तो मटन आएगा, तो वहाँ से वो रिश्ता बन जाता है। पर हमें समझना होगा ना कि आज की हकीकत क्या है। आपकी कोई होगी धार्मिक मान्यता, डॉक्टर आपको बता दे कि अगर रेड मीट खाओगे तो मर जाओगे, तुम्हारा दिल खराब हो चुका है, तो खाओगे क्या? खाओगे? तुम हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, कुछ हो, किसी वजह से तुमको लाल मांस बहुत पसंद है, डॉक्टर ने बता दिया कि तुम्हारी सेहत के लिए हानिप्रद है ये, तो नहीं खाते ना फिर, नहीं खाते। वैसे ही आज पृथ्वी की सेहत के लिए, तुम्हारे बच्चों की सेहत के लिए बिल्कुल जानलेवा है मांस। पूरा ग्रह कहीं का नहीं बचा, तुम कैसे मांस खा सकते हो? बात इसकी नहीं है तुम किस धर्म के हो, बात साधारण सेंसिबिलिटी की है। थोड़ा सोचो, कुछ तो तार्किकता होनी चाहिए ना। और कोई वर्ग अपनी उस मांस संबंधित पहचान को बनाए रखना चाहता हो कि ना रखना चाहता हो, ये वोट बैंक पॉलिटिक्स के चलते नेताओं का ज़रूर इसमें स्वार्थ है कि मांस को एक समुदाय विशेष से जोड़कर दिखा दो। ये ये बहुत घातक बात है। ये जनतंत्र के लिए भी घातक है, राष्ट्र के लिए, पूरे विश्व के लिए घातक है, आपके बच्चों के भविष्य के लिए घातक है। कुछ कहना चाहते हैं उधर शिवा?
आचार्य जी, जैसे मैं मांसाहार पे और पढ़ रहा था तो एक बड़ा रोचक तथ्य मेरे सामने आया कि सतहत्तर प्रतिशत एग्रीकल्चरल लैंड मांसाहार यूज़ करता है
बात करी थी।
और उससे जो हमें ग्लोबल जो हमारी कैलोरी सप्लाई है, जो हमारा प्रोटीन सप्लाई है, वो केवल अट्ठारह परसेंट है।
और प्रोटीन, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल। और जितने ये मांसबाज लोग हैं, ये सब के सब प्रोटीन प्रोटीन का गाना गाते रहते हैं मांस खाने के लिए। सतहत्तर प्रतिशत ज़मीन लगा के सैंतीस प्रतिशत प्रोटीन आया उससे। एकदम प्रोटीन की दृष्टि से भी मांस एकदम पुअर इन्वेस्टमेंट है। Poor investment of land, poor investment of money. और कैलोरी की दृष्टि से तो अट्ठारह परसेंट। लेकिन अशिक्षा के चलते, तथ्यों की जानकारी के अभाव के चलते ये सब खूब चलता है कि अगर तुम चिकन नहीं खाओगे तो प्रोटीन कहाँ से मिलेगा, चिकन नहीं खाओगे तो प्रोटीन कहाँ से मिलेगा, दूध नहीं पियोगे तो कैल्शियम कहाँ से मिलेगा। तुम्हें पता नहीं है क्या कि ये सारी बातें मांस उद्योग और डेयरी उद्योग द्वारा फैलाई गई हैं? तुम ही लोग हो यहाँ, अब सबके सब स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में भी हो, जिम में भी जाते हो, और मांस छोड़ दो, यहाँ दूध भी कोई नहीं ले रहा है। किसी को तकलीफ आ रही है खेलने कूदने में? और बेहतर फिटनेस के साथ खेलते हैं, बेहतर स्टेमिना, बेहतर एनर्जी, बेहतर पावर के साथ खेलते हैं। इतनी समझ हमें अगर आ जाए तो जो पूरा राजनीतिक परिदृश्य है वही ना बदल जाएगा, तख्त पलट जाएंगे, सरकारें गिर जाएंगी। क्या देख रहे हो भाई संजय, बताओ, और कुछ सूचना निकाली है?
आचार्य जी, हम वाटर क्राइसिस की बात करते हैं। अभी हमने बेंगलोर में देखा था और देश के और भागों में भी हम देख रहे हैं।
हम्म, हम्म,
अभी मेरे सामने एक तथ्य है कि एक के जी बीफ पैदा करने के लिए पंद्रह हज़ार लीटर एवरेज पानी का इस्तेमाल होता है।
हम्म।
मतलब हम।
जो सबसे ज़्यादा कार्बन इंटेंसिव मांस होता है वो इन्हीं बड़े जानवरों का होता है, विशेषकर जो बीफ है। गाय और भैंस का स्लॉटर जो किया जाता है वो सबसे ज़्यादा घातक होता है क्लाइमेट की दृष्टि से, और सबसे ज़्यादा वो पानी का भी कंजम्पशन करता है। इसमें कोई धार्मिक कोण तुम नहीं भी लाओ कि अरे गोधन है, गोहत्या नहीं होनी चाहिए, तो भी ये समझो कि पहली बात तो मांसाहार घातक है पृथ्वी के लिए, और मांस में भी जो बीफ होता है वो तो एकदम प्राणघातक है।
और क्या निकाल रहे हो?
आचार्य जी, मैं इसी विषय में पढ़ रहा था। जैसे अभी आपने बीफ की बात करी तो अक्सर भारत में भारतीय तो इस बात से पल्ला झाड़ लेते हैं कि देखो हम तो बीफ खाते नहीं, पर वो ये भूल जाते हैं कि भारत दूसरे तीसरे नंबर का सबसे बड़ा बीफ का एक्सपोर्टर है और उसका सीधा रिलेशनशिप है दूध से। तो मैं दूध के विषय में पढ़ रहा था कि जो डेयरी का हमारा दूध होता है वो तिगुना एमिशंस प्रोड्यूस करता है, दस गुना ज़्यादा लैंड का यूज़ यूज़ करता है और दो से बीस गुना ज़्यादा फ्रेश वाटर का यूज़ करता है एज़ कंपेयर टू जो प्लांट बेस्ड मिल्क होते हैं उससे।
अगर प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट्स पर सब आ जाएं तो जितने फूड रिलेटेड कार्बन एमिशंस हैं वो सीधे आधे हो जाएंगे, एकदम आधे, स्ट्रेट अवे। पूरा आंकड़ा समझो, फॉसिल फ्यूल के बाद सबसे ज़्यादा कार्बन एमिशंस कहाँ से होते हैं? फूड से। और फूड में किससे? मांसाहार और डेयरी। अगर आप मांसाहार छोड़ दें और डेयरी में भी प्लांट बेस्ड मिल्क पर आ जाएं तो जो फूड से कार्बन एमिशन है वो सीधे आधा हो जाएगा, एकदम आधा हो जाएगा। इतनी सीधी सी चीज़ है, एक हमें फैसला करना है और जो पूरी क्लाइमेट क्राइसिस है उसको रोकने की दिशा में हम बहुत बड़ा कदम उठा लेंगे, पर वो फैसला हम करना नहीं चाहते, ज़बान के स्वाद के मारे, धार्मिक मान्यताओं के मारे, मूर्खतापूर्ण हठ के मारे हमको वो चीज़ माननी नहीं है।
पर इसमें मैंने एक चीज़ और देखी है कि जो लोग अभी भी मांसाहार के पक्ष में या दूध पीने के पक्ष में तर्क देते हैं, उनका आखिरी तर्क हमेशा यही होता है कि अब मतलब क्या करें, हमारा ट्रेडिशन ऐसा रहा है या हमें उसका स्वाद अब ज़बान पे लग गया है, और उससे आगे फिर कुछ बात करते नहीं।
मैं तो फिर कह रहा हूँ ना, आपको बता दिया जाए आप घर में सिगरेट पीते हो, आपको बता दिया जाए आपके बच्चे के फेफड़े में कुछ समस्या है, बच्चा मर जाएगा, आप कहोगे मुझे तो मुझे तो ज़बान पे सिगरेट लग गई है, मैं तो सिगरेट पीऊँगा ही पीऊँगा, कहोगे क्या? आप छोड़ दोगे? आप न जाने कितनी चीज़ें छोड़ दोगे अगर आपको बता दिया जाए कि उन चीज़ों का छोड़ना ज़रूरी है आपके बच्चे की ज़िंदगी के लिए। ये बात जनरल अवेयरनेस में आ नहीं रही है पब्लिक में कि हमारे बच्चे एकदम नारकीय जीवन जीने वाले हैं। वो पीढ़ियां बीत गईं जिन्होंने पृथ्वी पर किसी तरीके का संतुलन देखा था। आसमान आग उगलेगा, पृथ्वी सिरे से बंजर हो जानी है, शहर ही नहीं देश के देश डूब जाने हैं।
क्लाइमेट माइग्रेशन इस सदी की बड़ी से बड़ी त्रासदियों में होगा। करोड़ों अरबों लोग अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगहों पर जाने को मजबूर हो जाएंगे। आज के शहर कल के रेगिस्तान है, उन्हें छोड़ना पड़ेगा। ये नदियां सब सूख जानी है। नदी किनारे जितने शहर बसे थे उन्हें शमशान होना पड़ेगा। ये है आने वाली पीढ़ी का भविष्य। और उसके लिए आप कह रहे हो कि साहब ज़बान पे स्वाद लग गया है, मैं दूध नहीं छोड़ सकता, मैं मांस नहीं छोड़ सकता। और ये मत भूलिए, भारत में ठीक है बीफ नहीं खाया जाता है, पर बफ खाया जाता है। बफ जानते हो ना किसके लिए स्लैंग है? बफेलो के लिए। भारत में भैंसे के दो ही तीन उपयोग हैं। एक तो है कि भैंसा गाड़ी खींचता है, वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है, डुग्गी जिसको बोलते हैं। दूसरा ये है कि वो भैंसों का गर्भाधान करने के काम आता है, उसके लिए एक भैंसा काफ़ी है, वो सौ भैंसों के लिए आपको दे देगा सीमन। जो तीसरा काम है भैंसे का वो यही है, भैंसा कटता है और बहुत सस्ता आता है भैंसा, मुर्गी मटन से सस्ता आता है। तो बल्कि हमारे राजनेता कहते हैं कि ये गरीबों के लिए सस्ते प्रोटीन का काम कर रहा है भैंसा। बिना ये जाने कि वो जो भैंसा है वो विशेषकर भारत जैसे देश को कहीं का नहीं छोड़ रहा, उसका मांस, उसका स्लॉटर। अभी तक भी शायद हमारी टेक्स्ट बुक्स में जो पूरा क्लाइमेट चेंज का विज्ञान है वो बच्चों को पढ़ाया नहीं जा रहा ठीक से। मुझे बहुत हैरत होती है जब मैं देखता हूँ कि जवान लोगों को भी नहीं पता कि क्लाइमेट क्राइसिस के पीछे की साइंस क्या है। वो भी इधर उधर की बहकी बहकी बातें करते हैं।
अक्सर इसमें एक चीज़ मैंने और देखी है कि जिन लोगों का जो लाइवलीहुड है वो इन सारे उद्योगों से जुड़ा हुआ है, वो इस पर बहुत मतलब गुस्सा भी हो जाते हैं और आक्रोशित भी
कि हमारे हमारी लाइवलीहुड का क्या होगा। अब बहुत सारे देशों में बहुत तरह की चीज़ें किसी समय पर चलती थी, फिर उनको वर्जित कर दिया जाता है। वर्जित कर दिया जाए तो जो लोग उसमें लगे तो सब बोलेंगे कि हमारा क्या होगा। मान लो किसी देश में चोरी चकारी चलती थी, फिर नियम सख्त करके कानून ला के वर्जित कर दिया जाए तो सारे चोर बोलें कि अब हमारी आजीविका रोजी रोटी का क्या होगा, तो ये कौन सा तर्क है? मूर्खतापूर्ण तर्क है।
ये पहले वेलिंग होती थी।
कितनी चीज़ें थी जो पहले अनुमत थीं, अब वर्जित हैं, उसमें आप तर्क दो कि उन लोगों की लाइवलीहुड का क्या होगा, तो ये मूर्खतापूर्ण तर्क है। और एक बात बताता हूँ, एग्रीगेट लेवल पर क्लाइमेट चेंज इकोनॉमी को लॉस देता है ना। माने अगर आप उसको रोक दो, ये सारे धंधे रोक दो जिनसे क्लाइमेट चेंज और बढ़ता है, तो इकोनॉमी को फ़ायदा होगा। वो जो फ़ायदा होगा, वो जो सरप्लस जनरेट होगा, वो उन लोगों को दे दो ना जिनकी लाइवलीहुड पे असर पड़ा था। नहीं समझे? एक मोहल्ले में, एक बहुत छोटा उदाहरण ले रहा हूँ, उदाहरण है, समझना चाहोगे तो समझ पाओगे। एक मोहल्ले में एक साहब कहीं से एक सड़ा हुआ डीजल जनरेटर ले आए थे और उसको खूब चलाते थे। कोई पूछा कि क्यों चलाते रहते हो हर समय, वहाँ बिजली कट जाती थी, वो चलाते थे। कोई क्यों चलाते रहते हो? बोले मेरे घर के भीतर कुछ काम होता है जिसमें मुझे चाहिए होती है बिजली, और अगर ये मैं नहीं चलाऊंगा डीजल का जनरेटर तो मुझे हर महीने दस हज़ार रुपये का नुकसान हो जाएगा, तो मैं इसलिए चलाता हूँ। और वो जो डीजल का जनरेटर चल रहा है उसके धुएं से मोहल्ले में बीस लोग बीमार पड़े हैं, और वो जो बीस लोग हैं वो सब प्रतिमाह अपनी दवाइयों पे डॉक्टर पे पाँच पाँच हज़ार का खर्चा कर रहे हैं। बीस लोग बीमार पड़े हैं और वो प्रतिमाह खर्चा कर रहे हैं पाँच हज़ार का। तो पूरे मोहल्ले पे उस डीजल जनरेटर का क्या असर हुआ है? जिसके घर में चल रहा है उसको दस हज़ार का फ़ायदा, और पूरे मोहल्ले को क्या हुआ है? बीस लोगों को पाँच पाँच हज़ार का नुकसान, माने एक लाख का नुकसान। ठीक है, कुल मिलाकर के मोहल्ले को क्या हो रहा है? नब्बे हज़ार का नुकसान। अब अगर हम वो डीजल सेट फेंक देते हैं तो पूरे मोहल्ले को क्या हो गया? नब्बे हज़ार का फ़ायदा। ये जो भाई रो रहे हैं कि मेरे दस हज़ार का नुकसान हो गया, उस नब्बे हज़ार में दस हज़ार इनको दे दो, तो भी अस्सी हज़ार का नेट सोशल सरप्लस निकला ना, निकला ना। हाँ, यही क्लाइमेट चेंज की भी इकोनॉमिक्स है। It's a social tragedy, it's a tragedy at the aggregate level. दो चार लोगों को इससे फ़ायदा हो जाता है। उदाहरण के लिए अब कोई स्लॉटर हाउस है, उसको तो फ़ायदा हो ही रहा है भैंस काटने से, पर वो जो भैंस का तुम कर रहे हो वो एग्रीगेट लेवल पर, सोशल लेवल पे, नेशनल और ग्लोबल लेवल पर बहुत बड़ा एक निगेटिव इकोनॉमिक फैक्टर है। समझ में आ रही बात? तो ये गलत तर्क है कि कुछ लोगों को नुकसान हो जाएगा, जिनको नुकसान हो जाएगा उनकी भरपाई करी जा सकती है। और ये बात मोरल भी नहीं है कि तुम्हारा नुकसान हो, तुम काम गलत कर रहे थे, तुमने काम चुना क्यों? और एक जागरूक नागरिक होने के नाते तुम्हें खुद भी कहना चाहिए कि मैं ये काम नहीं करूंगा, चलो कोई बात नहीं, मैं समझता हूँ रोजी रोटी का सवाल है, पेट चलाना होता है, समाज भरपाई कर देगा, लेकिन ये काम बंद करो।
इसी से जुड़ा एक तथ्य मेरे सामने था अभी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने पूरी दुनिया के लिए एक रिपोर्ट निकाली थी, उसमें उन्होंने बात कही थी कि यदि अभी हम ऐसे स्टेप्स लें जिससे हम क्लाइमेट चेंज को रोक सकें, उसे दो डिग्री से नीचे रोक सकें, तो उसमें खर्चा आएगा छः ट्रिलियन डॉलर का यूएसडी का। पर यदि हम ऐसा नहीं करते हैं तो सिर्फ 2050 तक है, 2050 का माने अगले 20 साल के अंदर हमें नुकसान होगा कम से कम 40 ट्रिलियन डॉलर का।
तो ये है नेट ग्लोबल सरप्लस जो आप बचा सकते हो, और नहीं बचाओगे तो उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितने ट्रिलियन डॉलर की है अभी सुन लिया तुमने।
पूरी दुनिया के लिए ये सेंसिबल बुद्धिमानी की बात है कि तुम इसको रोको। और ये बात सिर्फ नैतिक नहीं है, इसमें सिर्फ कोई मोरल बेनिफिट नहीं है, इसमें सीधा सीधा इकोनॉमिक बेनिफिट भी है।
इसमें कई लोग ये भी आंकड़ा देते हैं कि जो एमिशंस की कमी होगी वो तो एक तरफ है, साथ में जो एग्रीकल्चर लैंड अभी हम यूज़ कर रहे हैं जानवरों के लिए खाना बनाने के लिए, वो सारा लैंड हम दोबारा से फॉरेस्टेड बना सकते हैं, जिसकी अपनी और कहते हैं बेनिफिट्स हैं कि हम कितना सी ओ टू उसमें अब्जॉर्ब कर सकते हैं, बाकी सब चीज़ें।
बिल्कुल। बिल्कुल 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 बिल्कुल। लोग कहते हैं पेड़ लगाना है, भाई पेड़ मत लगाओ, वो काम रोक दो जिससे जंगल कट रहे हैं। पर ये सीधी सी बात नहीं समझ में आ रही, कह रहे हम पेड़ लगाएंगे। अरे यार तुम पेड़ रोप दोगे और बीस साल में बड़ा होना तो बकरी चर जाएगी। पेड़ लगा के तुम दिन रात उसकी तुम देखभाल करोगे क्या? और जंगल में पेड़ आता है, पेड़ के लिए भी एक इकोसिस्टम होता है, वहाँ पर पेड़ बड़ा हो सकता है। तुम अपने मोहल्ले में पेड़ लगा रहे हो, पूरे ग्रेटर नोएडा में खोजो तुमको मिलते हैं बड़े बड़े वृक्ष। ये जो तुम यहाँ पे ये बबूल और कांटेदार झाड़ बो रहे हो, जिस झाड़ को तुम पेड़ का नाम दे रहे हो, ये कितनी कार्बन एब्जॉर्ब कर लेगा? बड़े विशाल जंगली वटवृक्ष चाहिए होते हैं कार्बन सोखने के लिए। उतने बड़े वट तुमको कहाँ मिलेंगे? यहाँ नोएडा ग्रेटर नोएडा में तुमने कब देखा भारी तने वाला पेड़? यहाँ तो वही होते हैं जो सड़क किनारे बेचारे जो अपनी जान को रो रहे हैं, मरियल सूखे हुए गिरे हुए पेड़, वो उनको पेड़ भी नहीं बोल सकते, वो झाड़ियाँ हैं, उनको पेड़ बोल करके धोखा दिया जा रहा है। पेड़ नहीं लगाने, वो काम रोक दो जिससे पेड़ कटता है, और पेड़ के कटने में बहुत बड़ा योगदान मांसाहार का है। मैं पेड़ लगाने को मना नहीं कर रहा हूँ, मैं बस बता रहा हूँ कि एक तो पौधे रोप करके कहीं आपको ये ना लगे कि आपने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया।
और आचार्य जी, मतलब बहुत सारी स्टडीज़ ये भी बता रही हैं कि ये जो मांसाहारी खाते हैं, जो भी बकरा और गाय खाते हैं, इनसे इनका भी कैंसर रिस्क लगातार बढ़ता जा रहा है। जो इनको बीफ को फुलाने के लिए ऑक्सीटोसिन यूज़ होता है या फिर जो भी इनको खाद्य पदार्थ देते हैं, उससे इनका भी कैंसर रिस्क अब।
एकदम एकदम रेड मीट तो प्रूवन कार्सिनोजन है। और जब आप मांसाहार की इकोनॉमिक कॉस्ट कैलकुलेट करोगे तो उसे मेडिकल कॉस्ट तो आएगी ही आएगी। मांसाहार हर तरीके से दुनिया को बर्बाद करने वाली चीज़ है, ना एथिकल ना रिलीजियस ना मोरल ग्राउंड पे बोल रहा हूँ, सीधे सीधे हेल्थ ग्राउंड्स और इकोनॉमिक ग्राउंड्स पे बोल रहा हूँ।
हेल्थ ग्राउंड से मुझे एक बात और याद आई कि ये जितने भी भारतीय हैं सभी के अपने मतलब अनुभव की बात होगी कि डॉक्टर्स आजकल बोलते हैं कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जो है वो हमारी पॉपुलेशन में बढ़ गई है, तो उसमें भी जो सबसे बड़ा कारण है वो मांसाहार है, क्योंकि जितने भी जानवर हैं उनको सबसे ज़्यादा एंटीबायोटिक्स दिए जाते हैं और उनका वो सारा पानी नदियों में और हर जगह पहुंचता है।
ये तुम बहुत आगे चले गए, ये तो मांसाहारी को दूर दूर तक भनक भी नहीं लगती।
<laughs> कि वो मुर्गी जो एक आध दो अंडे देती महीने में, उसने दर्जनों कैसे दे दिए? वो जानवर जिसको तुम खाने जा रहे हो, जिसको कम से कम डेढ़ दो साल लगने थे एडल्ट मैच्योर होने में, वो दो महीने में मैच्योर कैसे हो गया? ये तो हम सोचते भी नहीं कि भैंस का तुम्हारे पास दूध आ रहा है तो भैंस रोज़ सुबह दूध दे कैसे देती है? भैंस का दूध तो भैंस के बच्चे के लिए, पड़वे के लिए होता है, उसने तुम्हें कैसे दे दिया? उन्हें पता भी नहीं है जब तक ऑक्सीटोसिन नहीं मारो भैंस दूध नहीं छोड़ती। और वो जो इंजेक्शन मारा जाता है उससे भैंस को इतनी ज़बरदस्त पीड़ा होती है, जैसे कि डिलीवरी के समय औरतों को दर्द होता है ना गर्भाशय में, उतना दर्द होता है भैंस को, उसका दूध छूट जाता है। फिर उस दूध की आप सुबह सुबह चाय बना के पीते हो। ये तो हम सोचते ही नहीं, हम कभी पूछते भी नहीं कि भाई भैंस के तो नर मादा दोनों होते होंगे, काम की तो हमारे भैंस है, तो नर बच्चे का क्या होता है ये तो हम कभी सवाल ही नहीं पूछते। नर बच्चे को क्यों जिंदा रखा जाए? वो कोई इकोनॉमिक एसेट तो है नहीं, वो क्या करेगा? वो तो भैंसा बनेगा, भैंसे का क्या करना है आपको, उसका क्या किया जाता होगा, हमें बुद्धि नहीं है। उसे जिंदा रखोगे तो दूध पिएगा, और दूध पिएगा तो आपका नुकसान होगा। आप डेयरी चला रहे हो, भैंस का बच्चा जिंदा है तो आपका नुकसान करेगा, तो उसका क्या होता होगा सोचो। जानते हो कुछ राज्यों में नियम ला करके जो ये मेल काव्स होते हैं भैंस के बच्चे, इनको मारने को प्रतिबंधित किया गया। तो वहाँ क्या किया जाता है, उनको भूखा रख के मार दिया जाता है। कहते हैं स्लॉटर थोड़ी किया, खुद मर गया, उसकी आप चाय पीते हो। और फिर वो जो स्लॉटर जब भैंस होती है, भैंस तो अब सदा तो दूध देगी नहीं, भैंस हो गाय हो, इनकी जो कुल आयु होती है उसकी आधी ही आयु में ये दे सकती हैं दूध। जैसे आप मनुष्यों में जो जो नारियां होती हैं, जैसे अगर उसे अस्सी बरस जीना है तो चालीस की उम्र में मीनोपॉज हो जाता है, लगभग वही बात गाय भैंस पर भी लागू होती है। तो दूध तो उससे उसकी आधी उम्र में ही मिलना है, अभी आधी उम्र उसकी शेष है, अब उसका क्या होगा, उसको खिलाओगे, क्या होता है उसका? उसका स्लॉटर होता है। ये बात हमें पता ही नहीं है, और ऐसा नहीं कि पता हो नहीं सकती, सार्वजनिक आंकड़े हैं, सब पता चल जाए। ज़बान का स्वाद और जेब का स्वार्थ हमें वो देखने भी नहीं देता जो चीज़ सामने है बिल्कुल।
अभी कुछ दिनों पहले की बात थी कि जो हमारी गीता कम्युनिटी है वहाँ पे एक साथी ने एक फ़ोटो शेयर करी थी जहाँ पे क्योंकि एक भैंस दूध नहीं दे रही थी तो उसके मरे हुए बच्चे की खाल के अंदर भूसा भर के उसको वहाँ टिका दिया था, उसको ये भ्रम देने के लिए कि तुम्हारा बच्चा पास में है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। ये बहुत कॉमन प्रैक्टिस है। और बहुत सारी ऐसी जगहें हैं और बहुत सारे ऐसे व्यंजन हैं जिसमें जो छोटा बच्चा होता है ना, चाहे वो भेड़ का हो, गाय का हो, भैंस का हो, किसी का हो, उसका जो मांस होता है नर्म, वो दुगुने तिगुने दाम पे जाता है। तो उस छोटे बच्चे को स्लॉटर करने का ये एडेड इंसेंटिव होता है। इसका मांस दुगने तिगुने चौगुने दाम पे जाएगा। ये है मांसाहार। खैर, ये जो भी आप बातें कर रहे हो ये क्लाइमेट चेंज से थोड़ा हट के हैं। अब हम आ गए हैं एनिमल वेलफेयर वाले मुद्दे पे जो आप बात बोल रहे हो। शुरुआत हुई थी क्लाइमेट चेंज से। जितनी दूर तक जाओगे, जिस दिशा में जाओगे, आप यही पाओगे कि मांसाहार जैसी नारकीय चीज़ दूसरी नहीं है। फिर एथिकली नहीं बोल रहा हूँ, हुँ? किसी पंथ, दल, समुदाय, संप्रदाय का होने के नाते नहीं बोल रहा हूँ, सीधे सीधे एक मनुष्य के नाते पृथ्वी के भविष्य को देखकर बोल रहा हूँ,
इसी में एक आचार्य जी जो जो मछली की बात आती है कि मछली कहीं पर ऐसा होता है कि वो और चीज़ें नहीं खाते हैं मांस में, लेकिन मछली खाते हैं। तो मछलियों पर मैं देख रहा था 2.77 ट्रिलियन मछलियाँ पर ईयर मरीन एनिमल्स पूरे तो करते हैं, जो कि अगर हम एक दिन का निकालें तो पूरी धरती की आबादी के बराबर एक दिन में मछली कटती है।
जिसको आप मरीन लाइफ बोलते हो, उसका और क्लाइमेट चेंज का भी बड़ा गहरा नाता है। मछलियाँ जो अंडे देती हैं वो बहुत टेम्परेचर सेंसिटिव इकोलॉजी में देती हैं, बहुत सारी मछलियों की स्पीशीज़। ओशन सबसे बड़ा टेम्परेचर सिंक होते हैं। जब टेम्परेचर बढ़ेगा ना, सबसे ज़्यादा उसे ओशन एब्जॉर्ब करते हैं। तभी तो ग्लेशियर पिघलेगा, तभी तो जल स्तर बढ़ रहा है। और ये जो ओशनिक टेम्परेचर का चेंज है, ये मरीन लाइफ को बिल्कुल ध्वस्त कर देगा। जब मछली का अंडा ही नहीं ना बचेगा, ना मछली अंडे देगी, पूरा जो उसका इकोसिस्टम है वो गड़बड़ है, हो जाएगा। तो कहाँ से उसकी पूरी प्रजाति ही बचेगी।
और मछलियों को तो तुमने जब इतने ट्रिलियन बोला तो पता नहीं तुमने इतने ट्रिलियन यूनिट्स इंडिविजुअल्स बोले या किलोग्राम बोला। मछलियों की तो मांसाहारी ये औकात मानते हैं कि उनको गिनते भी नहीं हाउ मैनी यूनिट्स या हाउ मैनी इंडिविजुअल्स, उनको गिना जाता है किलो के भाव। अभी आपसे पूछा जाए कितनी गाय, कितनी भैंस, कितनी बकरी, भेड़ कटी, वो तो आप फिर भी बता पाओगे। मछलियों में वो बता पाना मुश्किल हो जाता है, उनको किलो के भाव गिनते हैं। जबकि मछली अपने आप में एक इंटेलिजेंट जीव होता है, वो दर्द उतना ही अनुभव करता है जितना कोई भी मैमल। पर मैमल होता है तो हमें उसका दर्द दिखाई देता है। मछली हमें लगता है कि ये दूर की किसी प्रजाति की है, हमें उसका दर्द नहीं दिखाई देता। क्लाइमेट चेंज रिलेटेड डेटा है, उस पर उस पर ही फोकस्ड रहो। अगर आप उसके एथिकल और इमोशनल इश्यूज़ पर जाओगे तो बात बहुत दूर तक निकल जाएगी।
इसी में अच्छा जी, कई सारी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ रिसेंट में आई हैं जिसमें पूरे के पूरे लेक्स की मछलियाँ मरी हुई हैं, मर जाती हैं और फ्लोट करती हैं। और ये भी वही क्लाइमेट चेंज के कारण जो भी उनका ऑक्सीजन डिप्लीशन और टेम्परेचर बढ़ जाता है उसके कारण होता है। और ये मतलब रिसेंटली बहुत इंस्टेंसेस आ रहे हैं।
ये बेसिक साइंस हमने पढ़ी ही नहीं ना कि जो डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन होती है, मछली उसी से ज़िंदा रहती है। ऊपर आके हवा तो वो लेती नहीं है अपने फेफड़ों में, डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन। और इतनी हमने साइंस पढ़ी नहीं कि डिज़ॉल्व्ड ऑक्सीजन, कोई भी गैस किसी भी लिक्विड में जब डिज़ॉल्व होती है तो उसका सैचुरेशन, उसकी सॉल्युबिलिटी, ये सब टेम्परेचर डिपेंडेंट होते हैं। तुम टेम्परेचर के साथ छेड़छाड़ करोगे तो ये जो अलग अलग गैसें पानी में घुलती हैं, इनका कंसंट्रेशन भी ख़राब होगा। तो पूरी जो एक्वेटिक लाइफ है उसका क्या होगा फिर? और क्या होगा नहीं, दूर की बात नहीं कर रहे हैं, स्पेकुलेटिव नहीं है, क्या हो रहा है। We are in the middle of it, we are in the middle of the sixth mass extinction. Anthropocene बोल रहे हैं इसको क्योंकि ये मनुष्य ने किया है। जैसे सिर्फ ग्लोबल वार्मिंग नहीं बोलते, एंथ्रोपोजेनिक ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं ना, वैसे ही हम जिस युग में चल रहे हैं एंथ्रोपोसीन है ये, हमने करा है। एंथ्रोपो माने मनुष्य से रिलेटेड।
अच्छा जी, मैं पढ़ रहा था जैसे सोसाइटी पे, इकोनॉमी पे इम्पैक्ट पड़ रहा है इसका, तो फेमाइन की और हम्म, मतलब स्थिति बढ़ेगी अभी, फूड इनसिक्योरिटी बढ़ेगा। साथ में जो आप बोल रहे थे कि क्लाइमेट की वजह से डिस्प्लेसमेंट के लिए अभी जो पूरा माइग्रेशन होगा उसकी वजह से वॉर के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। साथ में जो आपने पहले भी समझाया इस पर कि जो मेंटल इश्यूज़ बढ़ेंगे, मेंटल हेल्थ पे इश्यूज़ बहुत सारे रहेंगे कि एंग्जाइटी और जो स्ट्रेस हो रहा है उसकी वजह से काफ़ी डेटा आ रहा है इसमें भी।
ये बात मैं तो बहुत बार समझा चुका हूँ, हमारे पॉलिटिशियंस को क्यों नहीं समझ में आ रही है? ये साधारण सी बात जिसके लिए कोई पीएचडी नहीं करनी है, बस साधारण शिक्षा होनी चाहिए, साधारण जागरूकता कि आज के समय में ये मांसबाजी, वोट इससे पता नहीं कितने मिलेंगे, पर तबाही पूरी होगी। हम्म तुम्हें कुछ बोलना है इधर?
सर मैं पढ़ रहा था कि जैसा आपने बताया सेवेंटी सेवन परसेंट यूज़ कर रहे हैं हम जो एग्रीकल्चरल लैंड का, वो हम लाइव स्टॉक को फीड करने के लिए कर रहे हैं। तो बायोमास में मैंने देखा कि सिक्सटी टू परसेंट जो बायोमास है धरती पे वो लाइव स्टॉक है, चौंतीस परसेंट ह्यूमंस है और सिर्फ चार परसेंट वाइल्ड लाइफ है। तो उसे ट्रेस डाउन करते करते मैंने देखा कि टोटल अर्थ पे क्या है। तो टोटल अर्थ का जो बायोमास एग्जिस्ट करता है वो एट्टी परसेंट ओशंस में करता है और बाकी लैंड पे करता है। ओशंस में क्या हो रहा है ये तो हम देख ही नहीं रहे हैं, वो तो एकदम छुपा दिया जा रहा है। और देखा तो पता चला कि करीब फिफ्टी से एट्टी फाइव परसेंट जो हमारा ऑक्सीजन आता है वो ओशन से आता है और करीब ट्वेंटी फाइव से फोर्टी परसेंट जो सी ओ टू है वो अब्जॉर्ब करते हैं ओशंस और नाइन्टी परसेंट हीट अब्जॉर्ब करते हैं ओशंस। थोड़ा सा और देखा तो इसमें आ, निकल के आया कि जो फिशेज़ हैं और जो हम फिशरीज़ हैं, जितना पूरा बायोस्टॉक है उसको पिछली सेंचुरी में हम फुली एक्सप्लॉइट कर चुके हैं eighty percent, over exploited sixty percent, depleted बिल्कुल ही ख़त्म हो गया वो forty percent, in the state of collapse बिल्कुल ट्वेंटी परसेंट तो बिल्कुल है ही नहीं वहाँ पर पूरे ओशन रीजन का
तो साठ परसेंट डिप्लीटेड और कोलैप्स्ड है।
कोलैप्स्ड है और फुली एक्सप्लॉइटेड की रेंज में एटी परसेंट आ चुका है सिर्फ।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये
पर मछली अभी और खानी है।
मछली को तो हमने एकदम छुपा दिया कि क्योंकि वो तो दिखता ही नहीं है धरती पे, तो हो वो है ही नहीं, और वो उसके लिए तो बड़ी बड़ी मतलब बड़ी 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 लॉबीज़ हैं जो छुप के काम कर रही हैं इसके लिए। तो वो मछली खाना तो ऐसे छोटी सी बात हो गई कि मछली खा रहे हैं।
और जब तुम कहते हो ना कि मछली के साथ क्या हुआ, तो उसमें जो एक बात और नहीं सामने आती है वो ये है कि मछली के कारण ऐसी हज़ारों प्रजातियां या तो खतरे में हैं या विलुप्त हो गई जिन्हें खाया भी नहीं जाता। ये बड़े बड़े ट्रॉलर्स होते हैं। अब वो तो है नहीं कि मछुआरा अपनी नाव पे जाके जाल फेंक रहा है। और ये जो कुछ भी होता है सिर्फ सरफेस पे नहीं, ये बिल्कुल नीचे जा कर के अब वहाँ से जो मेरीन लाइफ है ये उसको स्कूप आउट करते हैं। वहाँ जो कुछ भी होता है सब आ जाता है, उसमें वो सब भी आ जाता है जिसको तुम खाओगे भी नहीं, वो आ जाता है, मर जाता है, वो लाश बस फेंक दी जाती है उसकी। कितनी प्रजातियाँ बस ऐसे ही विलुप्त हो गई क्योंकि वो मछली के साथ साथ वो भी फंस जाती थी। और मछलियों का क्या हुआ, वो तो अगर तुम इंसान हो पढ़ने बैठोगे तो जीना मुश्किल हो जाएगा। जब हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं तो उसका बहुत बड़ा संबंध ग्लेशियर्स और ओशंस से है, और ओशंस में एक्वेटिक लाइफ का क्या हो रहा है उसको सबसे कम अटेंशन मिल रहा है। या कोरल रीफ का क्या हो रहा है, लोग नहीं बात करना चाहते उसकी, ना लोगों को पता है।
कोरल रीफ्स में भी पिछले आ, मैं अभी पढ़ रहा था
पचास प्रतिशत जा चुकी है, पचास प्रतिशत जा चुका है कोरल रीफ।
पचास प्रतिशत से ज़्यादा जा चुका है और पिछले जी हाँ ninety percent in some regions ninety percent even जा चुका है कोरल रीफ्स। और उसी से मछलियाँ भी ज़िंदा रहती हैं, उसी से ऑक्सीजन सारा प्रोड्यूस होता है।
लेकिन हमारे यहाँ किसी पॉलिटिकल पार्टी के मैनिफेस्टो में क्लाइमेट चेंज जैसा शब्द भी नहीं, ना कोई बात करना चाहता। फिर वही अंधेर नगरी चौपट राजा। उल्टे ये लोग इलेक्शन के समय में और दिखाते हैं, मैंने मछली खाई, मैंने मटन खाया, मैंने चिकन खाया। कौन सी बुद्धि के लोग हैं ये?
Extent of exploitation, extent of damage तो जितना धरती पे दिख रहा है, सिर्फ लैंड पर दिख रहा है, वो इसका ट्वेंटी परसेंट बायोमास है और उस एट्टी परसेंट बायोमास का एट्टी परसेंट हम एक्सप्लॉइट कर चुके हैं। इसके कंपैरिजन में वो तो दिख ही नहीं रहा है।
और ये चीज़ ऐसी है जो एनसीईआरटी के छठी आठवीं के सिलेबस में होनी चाहिए। इसको मैं साजिश क्यों ना कहूँ कि ये सारी बात बच्चों से भी छुपाई जाती है। ऊपरी तौर पे बता दिया हाँ क्लाइमेट चेंज होता है, पर उसके जो भयानक आंकड़े हैं और जो उसका जानलेवा विस्तार है वो कहाँ बताया जा रहा है? लोगों को लगता है क्लाइमेट चेंज ऐसा है कि थोड़ी गर्मी बढ़ जाएगी, थोड़ी गर्मी बढ़ जाएगी, थोड़ी गर्मी नहीं बढ़ जाएगी, मास एक्सटिंक्शन जो पृथ्वी पर पहले भी पांच बार हो चुका है और उसी वजह से हुआ था जिस वजह से आज हो रहा है। पहले भी जब पांच बार हुआ था तो वजह कार्बन डाइऑक्साइड थी, आज भी हो रहा है तो वजह कार्बन डाइऑक्साइड है। बस अंतर यह है कि पिछली पांच बार प्राकृतिक कारणों से हुआ था, इस बार मनुष्य ने किया है। ये मैन मेड एक्सटिंक्शन है जिसमें मैन खुद एक्सटिंक्ट होने जा रहा है।
सर स्टार्टिंग में दो बातें हुई थी। एक तो हुआ था कि वी से कि it's a matter of my taste, और दूसरी बात हुई थी कि जो एनिमल्स हैं उनको हम इंजेक्ट करते हैं, वो फिर जो मीट ईटर्स खाते हैं तो उनको इफेक्ट पड़ता है उससे। लेकिन टर्शरी एक और स्टडी ये है कि क्योंकि three fourth of the land is been used for you know growing fodder for fodder for या तो उसमें क्या हो रहा है कि because they want कि बहुत जल्दी से उग जाए तो बहुत सारा
Food for the animals, हाँ, ग्रोथ हार्मोन्स मारते हैं उनको।
फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड यूज़ होते हैं, तो वो इन बाकी फ्लो होके तो जो नहीं भी कर रहे हैं कंज्यूम तो उनकी लाइफ भी जा रही है। और थ्री फोर्थ उसका
तो मतलब ये है कि आप ये नहीं कह सकते कि साहब मेरा पड़ोसी मांसाहारी है, ये उसका निजी मसला है, प्राइवेट मैटर है, मैं कैसे दखल दे सकता। आपका पड़ोसी अगर मांसाहार कर रहा है तो ये आपकी निजी समस्या है और आपको पूरा हक है कि आप उसमें इंटरवीन करें। उसी मोहल्ले वाले उदाहरण पर वापस जाओ। मोहल्ले में एक आदमी बिल्कुल धुआं फेंकने वाला जनरेटर अपने घर में लगाए हुए है, तो क्या मोहल्ले के बाकी लोगों का हक नहीं बनता कि उससे जाकर कहें कि बंद करो साहब? ये आपका निजी मसला, प्राइवेट मैटर नहीं है कि आप क्या खा रहे हो, ये एक पब्लिक मैटर है and the public has the right to intervene, at least the public has the right to inquire and the public has the responsibility to educate. Before you intervene you must educate, और you could say the intervention has to be by way of education.
This may bit digress from the whole thing. I was surprised to read कि अब अभी तक हमने गाय की बात की, गोट मिल्क भी होता है, अब even camel milk, donkey milk, ये बिल्कुल मेन स्ट्रीम में आ गए, इवन the big companies है।
आप थोड़ा सा साउथ ईस्ट एशिया की ओर जाएंगे और चाइना की ओर जाएंगे तो कौन-कौन सी प्रजातियों के कौन-कौन से अंग और उनको किस-किस तरीके से खाया जाता है, ये सब आप जान के बिल्कुल हैरत में पड़ जाएंगे, बिल्कुल सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी आपकी। ये बहुत एक स्वाद की और नफासत की बात समझी जाती है संस्कृति की, कि कुछ जानवर तो ज़िंदा ही खाने हैं, कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो उन्हें ज़िंदा ही मुंह में लेकर डालना है, ज़िंदा ही खाएंगे। लेकिन फिर अब इस पर आओगे तो ये मुद्दा फिर चला जाता है एनिमल राइट्स पर। एनिमल राइट्स की बात करो तो लोगों के बहुत तरह कुतर्क आ जाते हैं, तो उसकी बात कभी और कर लेंगे।
अभी जब बात शुरू हुई तो हमने क्लाइमेट चेंज पकड़ा है, तो उसी पे टिक कर रहा हूँ।
सर मेरा सवाल क्लाइमेट चेंज की एजुकेशन को लेकर था कि जो क्लाइमेट चेंज को लेकर इश्यूज अब क्रिएट हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल ये हीट वेव जो चल रही है, ये महसूस हर कोई कर रहा है और हर कोई समझना चाहता है हो क्यों रहा है, पर उसको अब इसकी असली वजह कहीं से भी एजुकेट नहीं की जा रही है। मेन स्ट्रीम मीडिया में भी देखता हूँ मैं तो कोई इसकी बात नहीं करता है। इवन अगर मैं यूट्यूब की भी ऐसे बात करूँ तो इस प्लेटफॉर्म पर मैंने आपके अलावा किसी और की वीडियो देखी ही नहीं है इन मुद्दों पर। तो अगर हमें दुनिया की इतनी बड़ी आबादी तक ये बातें पहुँचानी है और कोई इस मुद्दे को उठाने को तैयार नहीं है, तो मतलब उसका फिर एजुकेट करने का तरीका क्या होगा?
देखो, सबसे जो अच्छा तरीका है, आदर्श आइडियल, वो तो यही है कि जिन लोगों के पास मंच हैं बड़े और माइक हैं बड़े, वो करें। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के एजेंडे में होना चाहिए था, मैनिफेस्टो में होना चाहिए था। They have the reach and the voice, उन्हें करना चाहिए था, तो वो करें। वो अगर नहीं कर रहे तो आम आदमी को करना पड़ेगा, हमारे तुम्हारे ऐसे लोगों को करना पड़ेगा। हम कर भी रहे हैं, संस्था हमारी करती भी है पूरा वो सब कुछ, लेकिन हमारे पास वो रीच तो नहीं हो सकती ना जो किसी नेशनल पार्टी के पास है। और रीच अगर सोशल मीडिया पर की बात करोगे तो रीच सोशल मीडिया पर उसको, उस चीज़ को मिलती है जो चीज़ लोकप्रिय हो। कोई ढंग की चीज़ तो ट्रेंडिंग करती नहीं। मनोरंजन हो, अश्लीलता हो, सनसनी हो, कुछ भी सस्ती सामग्री हो, वही आगे बढ़ती है इनके एल्गोरिदम्स में अपने आप सोशल मीडिया के। आप क्लाइमेट चेंज जैसा मुद्दा लाओगे तो वो अगर वीडियो है तो अपने आप तो नहीं आगे बढ़ने वाला। अभी आप हम बात कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग भी हो रही है, ये पब्लिश भी होगी रिकॉर्डिंग, तो ये वीडियो कोई अपने आप तो नहीं ट्रेंडिंग में चला जाएगा। तो हमें फिर क्या करना पड़ेगा? हम इसको प्रमोट करते हैं। जो ऐसे वीडियोज़ हैं जो बिल्कुल पब्लिक इंटरेस्ट के हैं, हम उनको प्रमोट करते हैं, क्योंकि पब्लिक उन्हें खुद नहीं देखेगी। तो हम कहते हैं ये वीडियो तुम्हें देखना पड़ेगा, और हम उस पर अंधाधुंध पैसा खर्च करते हैं कि पब्लिक वो वीडियो देखे, क्योंकि वो वीडियो अगर नहीं देखोगे तो पृथ्वी कहीं नहीं बचने वाली। यही तरीका है। लेकिन इस तरीके में फिर ऑब्वियस जो बॉटलनेक है वो रिसोर्सेज का है। आप प्रमोट तो कर सकते हो, पर आपको उसको करोड़ों लोगों तक पहुंचाना है तो उसमें बहुत बहुत पैसा लगता है। तो वो एक सीधी सीधी वहाँ पर हैंडीकैप बनती है।
इसमें भी आचार्य जी आपने बात की थी कि धुआं कोई अगर फेंकता है तो उसको हम जाकर क्वेश्चन करते हैं, तो वैसे ही एनिमल एग्रीकल्चर से अमोनिया एमिशंस जो होते हैं, तो जो टोटल अमोनिया एमिशंस है उसका 64% तो सिर्फ एनिमल एग्रीकल्चर से ही होता है। और अमोनिया हेल्थ इशू भी क्रिएट करता है और साथ में एसिड रेन जो होती है उसमें भी उसका रोल होता है। तो ये बात शायद मतलब मुझे पहली बार पता चली कि अमोनिया के 64% एमिशंस तो इस कारण से ही हो रहे हैं।
ये सब बहुत ज़रूरी बातें हैं, पर ये समझ में आने में कोई मुश्किल बातें नहीं हैं।
मुश्किल से पचास से सौ पन्नों की एक किताब में ये सारी बातें समा जाएंगी। वो रिसर्च करनी है तो उसका तो कोई अंत नहीं है, पर जितना एक इन्फॉर्म्ड ओपिनियन बनाने के लिए जानकारी चाहिए उतनी जानकारी पचास से सौ पन्नों के डॉक्यूमेंट में आ जानी है। और वैसे डॉक्यूमेंट उपलब्ध भी हैं, लेकिन वो मेन स्ट्रीम नहीं हो रहे, क्योंकि मेन स्ट्रीम सिर्फ नशा है। हमें ये महसूस ही नहीं करने दिया जा रहा, जानने नहीं दिया जा रहा कि ज़मीन पर इस वक्त हकीकत क्या चल रही है। कभी हमें चुनावों का नशा दे देते हैं, एंटरटेनमेंट का नशा है, आईपीएल का नशा है, तुम इन नशों में लगे रहो और तुम एक्सटिंक्ट हो रहे हो, तुम सदा के लिए मिट रहे हो।
अच्छा जी, अभी जो आंकड़े डिस्कस हुए उन्हीं के बेसिस पे मैंने अभी चैट जीपीटी पे दो क्वेरीज फायर करी। अ, पहला लिखा कि अ, जो जितना नॉनवेज कंजम्पशन होता है वो जो एनिमल्स है, कैटल्स हैं, वो कितना पानी कंज्यूम करती हैं, तो उसका ईयरली कंजम्पशन निकला 871 बिलियन लीटर्स इन दिल्ली।
हम्म।
और ये देखा कि दिल्ली में पर ईयर वाटर कंजम्पशन कितना होता है बाय ह्यूमंस, तो वो निकला है 1.66 ट्रिलियन। तो that means 52% of the water that is consumed. अभी हम वाटर शॉर्टेज की बात कर रहे हैं, मतलब 50% से ज़्यादा जो पानी है वो तो हमने मांसाहार को खिला दिया।
वो मांसाहार के लिए जा रहा है और हम कहते हैं दिल्ली में पानी नहीं है। अगर ये आंकड़े सही हैं तो दिल्ली का आधा पानी मांसाहार की भेंट चढ़ रहा है, फिर हमको पानी नहीं है पीने को। कोई कमी नहीं है आंकड़ों की, तुम जितना उसमें घुसोगे भयानक तथ्य सामने आएंगे, पर इन तथ्यों को सामने आने नहीं दिया जा रहा।
सर, हमने बहुत सारे तथ्यों की बात करी, हम इन सभी तथ्यों से वंचित रहते हैं, ऑल्दो हम एक इंफॉर्मेशन एरा में रहते हैं, बट वो हमारे कहीं काम नहीं आ रहा है। लेकिन आज से सैकड़ों साल पहले कबीर साहब कह रहे थे कि कहता हूँ कहीं जात हूँ, कहा जो मान हमार, जाका गला तुम काटे हो।
जाका गला तुम काटे हो सो फिर काट तुम्हार। हम्म।
तो ये वही हो रहा है हमारे साथ।
वही हो रहा है हमारे साथ, वही हो रहा है। एक, एक अंग्रेजी में कहावत है कि टेक इट ऑन फेथ और डू द मैथ। अभी तक हमने मैथ की भाषा में बात करी थी, तुमने अंत आते आते फेथ की भाषा में ही बात कर दी। हम्म। अगर थोड़ा सा विजडम की दृष्टि से देखोगे तो बिना आंकड़ों के ही पता है कि किसी जिंदा प्राणी को काट कर उसको खाना गिरे से गिरा काम है।
वहाँ मैथ की ज़रूरत नहीं, वहाँ विजडम काफ़ी है। पर विजडम चूंकि लोगों के पास होती नहीं, इसीलिए अभी हम लोगों ने आंकड़ों की भाषा में बात करी, मैथ की भाषा में बात करी। अब तो समझ जाओ, और अभी नहीं समझे तो अब ऐसा नहीं कि समझने के लिए दूसरा मौका मिलने वाला है। We as a species are already half gone, and that's the smallest part of the tragedy. The really big part is that we have dragged millions of innocent, innocent species along with us into permanent disappearance. हम गए तो गए, जिनका कोई कसूर नहीं था, बिल्कुल बेगुनाह थे, हमने उनको भी पृथ्वी से सदा के लिए विलुप्त कर दिया।